हारे क्रेशने राधे राधे भक्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर संदीब भक्ती ज्यान गंगा में भक्तो आज की इस वीडियो में मैं बैकूंथ चतुरदर्शी की पुझा विधी बताने वाली हूँ इसे हरी हर मिलन का दिन भी कहा जाता है तो भक्तो ये चोंकी आप पूरव दिशा की और लगा ले या फिर उत्तर दिशा की और मुख करके इस पुझा को करना है चोंकी के नीचे आप स्वास्तिक बना ले आश्डदल मैंने कमल बना लिया है दीपकलस की स्थापना की है क्योंकि देव पूझन है और विष्णु जी का और शिर जी के प्रतिमा फूलों के आसन देते हुए स्थापित किया है आकशत पुझप ले करके सभी देवी देवताओं का वाहन करेंगे और ध्यान करके आकशत पुझप भगवान के चर्णों में छोड़ देंगे प्रात्ना करेंगे कि आप अपना पूझन करने का सोभाग्य हमें प्रदान करें उसके बाद हम सभी का ध्यान करते हुए जल से गंगा जल से सुधिकरन कर लेंगे पुश्प की सहायता से आप चाहे तो आम के पलों से या फिर कुशा की मदद से भी स्नान करा सकते हैं भक्तो इस प्रेकार से हमें ये पूजन करना है बहुत ही साधारन सी मैं पूजा सिंपल सी बता रही हूँ तो यहां गणेश जी का ध्यान करते हुए हम अगनी देपता को प्रजुलित कर लेते हैं और उसके बाद एक अलग से दीपक की स्थापना करेंगे तो मैंने यहां पर फूलो कासन दिया है प्लेट में और दीपक मैंने तेली की तेल का बनाया है आप देशी घी का भी बना सकते हैं तो हम यहां पर दू दीप यहां प्रजुलित कर लेंगे और भक्तो ओम नमो भगवते वासु देवाई नमो नमहा मंत्र का जरूर से जाप करें भक्तो इसे हर हर मिलन का दिन भी कहा जाता है तो इसने भोग क्या लगाया जाता है तो भक्तो हम पहले यहाँ पर सभी को टीका कर देंगे इस प्रेकार से सभी को चंदन का टीका लगाएंगे क्योंकि भगवान विष्णु जी को और मुले नात जी को यहाँ पर सभी को चंदन से टीका करेंगे और उसके बाद हमें अक्षत अरपित करना है भक्तो बहुत ही शूप दिन रहता है तो इस प्रेकार से हमें यह पूजन करना है बैकूंठ चतुरदशी को हमें जरूर से जो सुर्दशी कहते हैं यह हरीहर मिलन का दिन भी होता है देव शैनी एकादशी को भगवान शिरी हरी विष्णु चार महीने की योग निद्रा में पाताल लोक में राजा बली के यहाँ पर विश्राम करने के लिए चले जाते हैं तो इस तरह से हम माताव गौरी को और देंगे इस प्रकार से आप चाहें तो यहाँ पर मैंने फोटो विराजमान किये हैं स्थापित किये हैं आप चाहें तो मूर्ती भी स्थापित कर सकते हैं सभी का हम यहाँ पर टीका करते रेंगे भक्तो आप ये पूजन सुभा सवेरे भी स्नान करके कर सकते हैं या फिर श पूजन किया जाता है आप चाहें तो ऐसा भी कर सकते नहीं तो आप बैकॉंट चतुरदशी के दिन दिन में या साम में किसी भी समय आप ये पूजन कर सकते हैं बहुती विशेश रहता है ये पूजन हम यह आपर तीली और अक्षय तरपित कर देंगे क्योंकि भगवान आपको पूजन करते हूए चलना है उसके बाद हम हम इहां फूलों की मला अरपित कर देंगे सभी को तो मेरी माला फूलों की थोड़ी सी बड़ी है तो मैंने दोनों को ही पहना दिया एक साथ में भक्तो इस दोरान भगवान शीव सारी श्रिष्टी का भरण पोशन करते हैं जब भगवान विश्नु योग निद्रा में चले जाते हैं देव उठनिये का दसी पर भगवान विश्नु जी को जगाया जाता है जिसे हम देव उठनिये का दसी भी कहते हैं और देव उठान भी कहते हैं इतरे लगा करके हम वस्त्र रूपी के लावा समर्पित कर देंगे सभी को आप चाहे तो यहां बरपीला या सफेद वस्त्र भी समर्पित कर सकते हैं तो वस्त्र रूपी हम कलावा यहां पर सभी को अर्पित कर रहे हैं भक्तो पूजा कैसी भी हो बड़ी हो या छोटी हो श्रद्धा से करो सच्चे मन से करो तो इसका विशेश फल हमें प्राप्त होता है भगवान गणेश जी को बोलेना जी को और भगवान विश्णु जी को हम जलेऊ सबबर पित कर देंगे और बैकुंट चतुर दशी के दिन बोलेनाथ जी को बेल पत्र राती प्रिय होता है तो हम बेल पत्र चंद्धन का ठीक लगाते हुआ मनोकामना बोलते हुए भगवान विश्णु जी को भी बेलोपत्र अरपित करेंगे क्योंकि आज भोलेशंकर जी करें तो इस पेकार से हम यहाँ पर भगवान विष्ण को तुलसी की मंजरी अरपित करेंगे तुलसी पत्र अरपित करेंगे भकतों आज ही चतुरदशी के आप उस तरह से आप इस पूजन को संपून कर सकते हैं मैंने मधार का पत्ता भांग धतूरा ये सब ही चीज़े समर्पित कर रही हूं मुझे मिल गए थी यदि आपको नहीं मिल पारी है तो आप इसको स्कीप कर सकते हैं दुर्वा गनेश जी को समर्पित कर देंगे इस प्र सुभा में या शाम को कर सकते हैं दिन में किसी भी समय कर सकते हैं कहीं कहीं पर ये पूजा मध्यरातरी में भी किया जाता है यदि आप लड़ू गोपाल की सेवा करते हैं तो आप लड़ू गोपाल और शीवलिंग भी स्थापित कर सकते हैं इस पूजा में दोनों को एक सा तो इस प्रकार से हम अभीर गुलाल अर्पित कर देंगे भक्तों मैंने यहां पर दीप कलस की स्थापना की है यदि आप कलस की स्थापना नहीं करना चाहते हैं तब भी आप इस पूजन को आप संपोर कर सकते हैं बिना कलस की स्थापना किये हुए बगत यदि आप वरत रख रहे हैं तो वरत आप फलाहारी या फिर अपने स्वास्ते के अनुसार निरजला वरत भी रख सकते हैं लेकिन आप फलाहारी वरत रख सकते हैं यदि वरत नहीं भी रख रहे हैं तब भी आप इस पूजन को कर सकते हैं लेकिन आप सुद साथ विग्रह करके, ही इस वॉरत को करें, ब्रहम्चारे का पालन करें, मैं यहाँ पर जल का भूग लगा रही हूं, तो मैंने यहाँ चंधन से पांच टिकिया लगा दिया हैं, आप पांच साथ इस तरह से टिकिया लगा सकते हैं, और जल के भूग में हम बेल पत्र डाल देंगे और साथ में तुलसी पत्र डाल देंगे क्योंकि आज हरी हर मिलन है तो हमने यहां पर दोनों को भोग एक साथ लगाएंगे इस प्रकार से रख सकते हैं आप चाहे तो यहां पर मूर्ति या फोटो दोनों को एक साथ रखनी होती है इस पूजा में अक बोले का भोग हम भोलेनाज जी को और भगवान विश्णु जी को समर्पित कर देंगे इस प्रेकार से और जब हमारी पुझा संपोन हो जाती है आप ये आमले दान भी कर सकते हैं या प्रसाद के रूप में भी ग्रहन भी कर सकते हैं आज के दिन खिचडी का भोगल गया जात है इसे मिलाकर खिचडी बनाई जाती है तो इसे सात्वी खिचडी बनानी होती है तो इसे हरहर मिलन का दिन है तो इन दोनों को दाल चावल मिलन करके खिचडी बनाते हैं और इसके उपर बेल पत्र और तोलसी पत्र लगा करके हम दोनों को भोग एकी साथ ही लगा देंगे आप इसके अंदर सीजनल सबजी का भी प्रयोग कर सकते हैं और बैकपुंट चतुरदशी के दिन इस खिचुडी का भोग विशेश रूप से लगाया जाता है हरी मौंग की दाल और सफीच चावल को मिला करके खिचुडी बनाई जाती है इसे शीरी नारेन खिचुडी बनाई जाती है इसका भोग वैकुंट चतुरदशी के दिन हमें जरूर से लगाना चाहिए जो भी आपके पास सुरीतु फल हो उस पे बेल पत्र और तोलसी पत्र रख करके भोग जरूर से लगाए आक्षद और तीली ले लेंगे हाथ में और कोश्प ले लेंगे हमें यहां बैकुंट चतुरदशी की कहानी सुननी होती है यदि आपने व्रत रखा है तो कत्था आपको जरूर से सुननी चाहिए यदि आप बरत नहीं रख रहे हैं सिरफ पूजन कर रहे हैं तो इस पार्ट को आप keep कर सकते हैं तो बगत इस प्रकार से जो बैकुंठ चतुरदशी की बरत कता है वो मेरे चैनल पर आ चुकी है आप वहाँ जा करके कथा सुन सकते हैं कथा सुनने के जो लिंक है आपको डिस्कुप्शन में मिल जाएगा आक्षित पुछ पर हम बगवान के चरणों में छोड़ देंगे शमा प्रात्ना मांग लेंगे भक्तरिव वैकूंद चतुरदशी है 14 का दिन है तो यहाँ पर 14 दिये, जलाये जाते हैं दीबदान किये जाते हैं आप चाहें तो आटे के बना सकते हैं मैंने ये पहले से ही तियार कर लिया है इसका पूजय किस प्रकार से किया जाता है इसे कहां कहां दान करना है इसका वीडियो मेरे चैनल पर है आप वहां जा करके देख सकते हैं उसके बाद हम करेंगे अंतमिक कपूर से आरती आप चाहें तो जो दीपक आपने प्रजलित किय आप उससे भी आर्टी उतार सकते हैं बहुत ही शूब रहता है तो इस प्रकार से हमें आर्पित करनी है बक्तों जो भगवान विश्णु को चुढ़ाई जाती है वो भगवान भोलिनाज जी को विश्णु जी को जितनी भी प्रिये चीजे होते हैं भोलिनाज जी को जाता है शास्त्रों के अनुसार बैकुंठ चतुर्दशी के दिन जो भी नदी सुरोवर तलाब के किनारे चोदा दीपो का दान करता है और हरीहर का यानि भगवान भुलिनाज जी का और शिरी हरी विष्णु जी का पूरे वीदी विधान से पूजा करता है शेच्ची स्रध अधीृ होता धागवन सहस्विकार कर लेते हैं उसके बाद शमाप्रातना जरूर से मांग ले पूजा में रही आगदिक्तम हो ही जाती है तो शम abbiamo व्रूजा संत्र निकाले अपकी पूजा संपून हो जाती है एंuldग कर सकते हैं खिचड़ी का भोग जो आपने लगाया है ये प्रसाद रूप में सभी प्रिवार्जन के साथ गिरहन कर लें और जो रितुफल हैं वो सब आप प्रिवार्जन में बाट लें बैकूंट चतुरदशी के दिन ऐसा ही होता है कि भोलेनाज जी की जितनी प्रिय चीज होग जरूर से लगाएं बैकूंट चतुरदशी के दिन सुध सात्वी खिचड़ी देसी घी में बनाया कर त्यार की जाती है बैकूंट चतुरदशी की कथा जरूर से सुननी चाहिए ये पूजन आप वरत करके कर सकते हैं बिना वरत करे भी पूजन कर सकते हैं यदि आप चोकी नहीं लगा रहे हैं तो कोई बात नहीं आप अपने घर के मंदीर में भी ये पूजन कर सकते हैं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सस्क्राइब जरूर से करे कमेंट बॉक्स में शिरी हरी विश्नू ओम नमस्वेज जरू जिरू जिरू राधे